Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है award and honours 2023। So friends, इस वीडियो में हम बात करेंगे अवार्ड एंड ऑनर्स से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो भी आपके 2023 में इंपॉर्टेंट अवार्ड्स दिए गए हैं उन सभी के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इम्पॉर्टेंट दिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रही हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर ले। पहला क्वेश्चन देखिए, who has been honoured with the prestigious Lokmanya Tilak award in 2023। तो 2023 में अगर बात करें लोकमान्य तिलक जो अवार्ड है, इस अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये अवार्ड दिया गया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को। अब फ्रेंड्स बात करते हैं इस अवार्ड के बारे में। तो लोकमान्य तिलक जो नेशनल अवार्ड है, ये एक नेशनल अवार्ड है जो कि तिलक स्मारक जो मंदिर ट्रस्ट है उनके द्वारा ये प्रेजेंट किया जाता है। और लोकमान्य तिलक अवार्ड किस फील्ड में दिया जाता है, सो ये भी याद रख लीजिएगा, ये उन लोगों को दिया जाता है जिन्होंने नेशन की प्रोग्रेस या नेशन के डेवलपमेंट के लिए वर्क किया हो, तो उनको दिया जाता है Lokmanya Tilak national award. Next question देखिए, who has won the Pritzker architecture prize 2023। 2023 में प्रिट्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार किसने जीता? तो ये अवार्ड जीता है डेविड एलन चिपरफील्ड ने। डेविड एलन चिपरफील्ड जो है फ्रेंड्स, ये बिलोंग करते हैं यूनाइटेड किंगडम से, ये ध्यान रख लीजिएगा, पूछ सकते हैं इनकी कंट्री। और जो प्रिट्जर प्राइज है ये किस फील्ड में दिया जाता है, अगर ये आप लोगों से पूछे तो ये दिया जाता है आर्किटेक्चर के फील्ड में। Next question, who has won the best actor award at the sixty ninth national film awards. तो जो अभी सिक्सटी नाइन देखिए राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दिए गए, उसमें बेस्ट एक्टर का पुरस्कार किसने जीता? The right answer is Allu Arjun. तो अल्लू अर्जुन ने जीता है बेस्ट एक्टर का अवार्ड। किस फिल्म के लिए उन्हें ये अवार्ड मिला? तो फिल्म का नाम है पुष्पा फॉर द राइज। यही बात कर लेते हैं बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसने जीता। तो बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है आलिया भट्ट को उनकी फिल्म गंगूबाई के लिए, और एक और एक्ट्रेस को मिला है कीर्ति सेनन को उनकी फिल्म मिमी के लिए। तो दो को मिला है बेस्ट एक्ट्रेस के लिए नेशनल अवार्ड। अगला क्वेश्चन देखिए, who has won the best city award in the national smart city awards 2022। तो जो फ्रेंड्स अभी नेशनल स्मार्ट सिटी अवार्ड्स हुए उसमें बेस्ट सिटी का अवार्ड किसने जीता?
The right answer is Indore. तो इंदौर शहर ने फ्रेंड्स सर्वश्रेष्ठ शहर का पुरस्कार जीता है। सो फ्रेंड्स इंदौर तो देखिए नंबर वन पे रहा, उसके बाद सूरत जो शहर है वो रहा इसमें नंबर सेकंड पे और आगरा शहर जो रहा है वो इसमें रहा है नंबर थर्ड पे। अगर हम स्टेट्स की बात करें, स्टेट की कैटेगरी की बात करते हैं तो उसमें पहले प्लेस पे रहा मध्य प्रदेश और अगर यूनियन टेरिटरी की बात करेंगे तो उसमें नंबर वन पे रहा है कौन सा UT? Chandigarh. Next question, which country has honoured Prime Minister Narendra Modi ji with its highest honour Grand Cross of the Legion of Honour? तो जुलाई में किस देश ने मोदी जी को अपने हाईएस्ट ऑनर से सम्मानित किया है? तो ये हाईएस्ट ऑनर किस कंट्री का है? The right answer is France. Next question, who has won the best actor award at the Oscar awards 2023? तो ऑस्कर Awards में बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसने जीता? The answer is Brendan Fraser. तो ब्रेंडन फ्रेजर को मिला बेस्ट एक्टर के लिए ऑस्कर पुरस्कार। किस फिल्म के लिए उन्हें यह अवार्ड मिला? तो उनकी फिल्म का नाम क्या है? The well. और इसी में हमें बेस्ट एक्ट्रेस भी याद रखना है जो कि है मिशेल यो, और ये बिलोंग कहाँ से करती हैं? तो इनकी कंट्री है हांगकांग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who will be awarded the Nobel Prize 2023 in literature? साहित्य में नोबेल पुरस्कार किसे सम्मानित किया जाएगा? तो ये ऑनर दिया जाएगा नॉर्वे के जॉन फोसे को। तो इन्हें लिटरेचर में मिलेगा और ये उन्हें अवार्ड क्यों मिलेगा? तो ये पुरस्कार उन्हें मिला है जो उनके इनोवेटिव प्लेस और प्रोज लिटरेचर है, जो उनके देखिए नाटक और जो भी उनका गद्य साहित्य रहा है जिससे उन्होंने अनटोल्ड इमोशंस को वॉइस दी है, तो उसी के लिए उनको ये ऑनर दिया गया है। और नॉर्वे जो रॉयल स्वीडिश अकेडमी है देखिए वो लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ देती है। अच्छा फ्रेंड्स, अगर हम बात करते हैं थोड़ा सा यहाँ पे नोबेल प्राइज़ के बारे में, सो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारा क्या बनता है, नोबेल पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? तो सबसे पहली बार जो नोबेल पुरस्कार दिए गए थे ना वो 1901 में दिए गए थे, 1901 में। लेकिन उस टाइम पे ना सिर्फ पांच फील्ड में नोबेल पुरस्कार दिए जाते थे, जैसे फिजिक्स में दिए जाते थे, केमिस्ट्री हो गया आपका, मेडिसिन या फिजियोलॉजी कह लीजिए, पीस और लिटरेचर। एक जो इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज़ है ये सबसे बाद में शुरू हुआ था। तो एक ही क्वेश्चन भी बन जाता है, इकोनॉमिक्स में नोबेल पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? तो फ्रेंड्स इकोनॉमिक्स में नोबेल पुरस्कार की जो शुरुआत हुई थी यानी 1968 में जो है इसका गठन हुआ था इस अवार्ड का। ओके, तो शुरुआत में नहीं दिए जाता था इकोनॉमिक्स में, बाद में स्टार्ट हुआ था। तो ये थोड़ा सा क्वेश्चन पूछ लेते हैं। और अब करंट में जो नोबेल प्राइज़ है वो छः फील्ड में दिए जाते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, Who has been honoured with India's highest literary honour fifty seventh Jnanpith award? ये इंडिया का देखिए हाईएस्ट लिटरेरी ऑनर है और इस ऑनर से सम्मानित किसे किया गया है? दामोदर माउजो को। दामोदर माउजो को देखिए उनकी एक बुक है नीलमणि फूकन, ठीक है, तो ये लिटरेचर जो उनका साहित्यकार रहा है इसी के लिए उनको 56 ज्ञानपीठ, सॉरी 56 ज्ञानपीठ अवार्ड तो एसएमईज लिटरेचर है, नीलमणि फूकन उन्हें मिला है। और अगर हम बात करते हैं 2022 के लिए दामोदर माउजो को ये अवार्ड मिला। तो दो ध्यान रख लीजिएगा, अगर 2021 के लिए पूछेंगे तो आपका आंसर होगा नीलमणि फूकन, उनको 56 ज्ञानपीठ अवार्ड मिला है। और फिफ्टी सेवेंथ ज्ञानपीठ अवार्ड जो मिला है ये मिला है कोंकणी लिटरेचर जो दामोदर माउजो है उन्हें मिला है, ठीक है, दोनों याद रख लीजिएगा फ्रेंड्स। ज्ञानपीठ अवार्ड की बात करें तो ये अवार्ड दिया जाता है लिटरेचर की फील्ड में। इसकी शुरुआत हुई थी 1965 में और सबसे पहले विनर कौन थे इसके? जी शंकरा कुरूप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Who has been honoured with the most prestigious award in the field of mathematics, जो कि है एबल प्राइज 2023। तो ये मैथमेटिक्स का सबसे प्रेस्टिजियस अवार्ड है एबल पुरस्कार, और इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है किसे? लुइस कैफरेली को। एबल प्राइज जो है ये एक नॉर्वेजियन प्राइज है जो कि एनुअली दिया जाता है किंग ऑफ नॉर्वे के द्वारा to one or more outstanding mathematicians. एक या एक से अधिक जो आउटस्टैंडिंग मैथमेटिशियंस हैं उनको हर एक साल एबल प्राइज दिया जाता है। इसका नाम नॉर्वे के मैथमेटिशियन नील्स हेनरिक एबल के नाम पर रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who has won the International Booker Prize for the novel Time Shelter? तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए नोवेल का नाम दिया है टाइम शेल्टर और इस नोवेल के लिए इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ किसने जीता? तो ये प्राइज़ जीता है जियोर्जी गोस्पेडिनोव ने। ये प्राइज़ किस फील्ड में दिया जाता है? तो ये मिलता है लिटरेचर के फील्ड में। अगला क्वेश्चन है, Who has been honoured with Saraswati Samman 2022? तो सरस्वती सम्मान 2022 से सम्मानित किसे किया गया है? शिव शंकरी जी को। और यहाँ पे इनकी बुक का नाम याद रख लीजिएगा, सूर्यवंशम। तो इसी बुक के लिए उन्हें बत्तीसवें सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया। सरस्वती सम्मान की बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, तो ये एक एनुअल अवार्ड है फॉर आउटस्टैंडिंग लिटरेरी वर्क के लिए ये एनुअली दिया जाता है। तो हमारी जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके एट्थ शेड्यूल में जो 22 लैंग्वेज लिस्टेड हैं उन भाषाओं में किसी भी देखिए लैंग्वेज में अगर आपने आउटस्टैंडिंग लिटरेरी वर्क किया हो तो उसके लिए सरस्वती सम्मान दिया जाता है। इस अवार्ड की शुरुआत की गई थी के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा 1991 में और सबसे पहले विनर कौन थे सरस्वती सम्मान के? उनका नाम याद रखना है हरिवंश राय बच्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been honoured with the Ezhuthachan award in the year 2023? 2023 में एजुथाचन पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया है? तो ये अवार्ड दिया गया है एस के वसंथन को। एजुथाचन अवार्ड की बात करते हैं तो ये फ्रेंड्स केरल साहित्य अकेडमी के द्वारा दिया जाने वाला हाईएस्ट लिटरेरी ऑनर है। इस अवार्ड का नाम मलयालम लैंग्वेज के जो फादर कहे जाते हैं थुचुंथु एजुथाचन, इन्हीं के नाम पर इस अवार्ड का नाम जो है रखा गया है और इसमें कैश प्राइज़ दिया जाता है फाइव लाख का और साथ ही में एक सिटिएशन यानी एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who will be awarded the Nobel Peace Prize 2023? 2023 का जो नोबेल पीस प्राइज़ है किसे दिया जाएगा? तो ये प्राइज़ मिलेगा ईरान की नरगिस मोहम्मदी को। अब इन्हें क्यों ये देखिए ऑनर दिया जाएगा? तो ईरान में देखिए वुमेन्स के लिए उन्होंने काफ़ी ज़्यादा फाइट की, उन ह्यूमन राइट्स के लिए, उनकी फ्रीडम के लिए काफ़ी इन्होंने देखिए फाइट की, जिसके लिए उनको ये ऑनर दिया जाएगा। नोबेल पीस प्राइज़ की बात करें तो नॉर्वे की पार्लियामेंट के द्वारा पांच मेंबर कमेटी इलेक्ट की जाती है, तो उसी के द्वारा जो है नोबेल पीस प्राइज़ जो विनर है उसको चुना जाता है। Next question, who has won the prestigious Shastra Ramanujan Award 2023? So famous जो शास्त्र रामानुजन पुरस्कार है ये पुरस्कार जीता है चाइना के रुइजियांग झांग ने। बात करते हैं यहाँ पे शास्त्र रामानुजन पुरस्कार की, तो ये अवार्ड किस फील्ड में दिया जाता है? मैथमेटिक्स के फील्ड में। ओके, तो ये पुरस्कार देखिए दिया जाता है मैथमेटिक्स के फील्ड में आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन करने वाले को। तो थर्टी इयर्स, थर्टी टू इयर्स या उससे कम एज के जो इंडिविजुअल्स हैं उनको हर एक साल दिया जाता है Shastra Ramanujan award. Next question है, who has won the famous wildlife photographer of the year 2023 award? So famous wildlife photographer of the year का पुरस्कार किसने जीता? तो ये अवार्ड जीता है विहान तालिया विकास ने। विहान तालिया विकास सिर्फ 10 साल के हैं और ये बिलोंग करते हैं बेंगलुरु सिटी से, जिन्हें बेस्ट फोटोग्राफर का अवार्ड मिला है किस कैटेगरी में? Prestigious wildlife photographer of the year competition में। ये कंपटीशन कहाँ पे हुआ था? लंदन में।
Next question, who has won the prestigious Ballon d'Or award for the eighth time in the year 2023? तो आठवीं बार जो बैलन डी'ओर अवार्ड है, पुरस्कार है, ये किसने जीता है? तो ये पुरस्कार जीता है फ्रेंड्स अर्जेंटीना के प्लेयर लियोनल मेस्सी ने। लियोनल मेस्सी ने इससे पहले 2009, 2010, 11, 2012, 2015, 2019 और 2021 में ये अवार्ड जीत चुके हैं। जो बैलन डी'ओर अवार्ड है देखिए ये फुटबॉल का प्रेस्टिजियस अवार्ड है और ये इंडिविजुअल प्लेयर को दिया जाने वाला सम्मान है। अब फ्रेंड्स विनर की लिस्ट की बात करें, क्योंकि और भी विनर्स हैं, जैसे अगर हम बात करें यहाँ पे देखिए बैलन डी'ओर अवार्ड तो बात कर ली हमने, अगर हम वुमेंस की बात करें तो वुमेंस में जो अवार्ड मिला है ये मिला है स्पेन की एताना बोनमाती को। कोपा ट्रॉफी जिसे बेस्ट मेल अंडर 21 प्लेयर भी कहते हैं, ये अवार्ड मिला है इंग्लैंड के जूड बेलिंघम को। और याशिन ट्रॉफी यानी बेस्ट मेल गोलकीपर ये किसे मिला है? अर्जेंटीना के इमिलियानो मार्टिनेज को। नेक्स्ट है देखिए जर्ड मुलर ट्रॉफी जिसे हाईएस्ट स्कोरिंग मेल स्ट्राइकर कहते हैं, ये अवार्ड मिला है नॉर्वे के एर्लिंग हालैंड को। नेक्स्ट सॉक्रेट्स अवार्ड ये ब्राज़ील के विनिसियस जूनियर को मिला है। और क्लब ऑफ द ईयर का अवार्ड किसे मिला है? Manchester City and FC Barcelona Femeni को। तो ये याद रख लीजिएगा, ये टोटल विनर लिस्ट है, यहाँ से कोई भी पूछ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है friends, which author of Indian origin has been honoured with the British Academy Book Award in 2023? तो किस भारतीय मूल की लेखिका को ब्रिटिश एकेडमी बुक अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये ऑनर दिया गया है नंदिनी दास को। अब यहाँ इनकी बुक का नाम भी याद रखना है। तो इनकी कौन सी बुक रही? Courting India, England Mughal India and the origin of empire, और इसी बुक के लिए उन्हें ये ऑनर दिया गया है। ये जो अवार्ड है British Academy Book Award friends, ये दिया जाता है लिटरेचर के फील्ड में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which Indian teacher has been honoured with the prestigious Global Teacher Award 2023? So जो देखिए अभी रिसेंटली ग्लोबल टीचर अवार्ड से सम्मानित किया गया है, किस इंडियन टीचर को ये ऑनर दिया गया? तो इनका नाम क्या है? दीप नारायण नायक। अगला क्वेश्चन है, who will be honoured with Satyajit Ray life time achievement award 2023? तो 2023 में सत्यजीत रे लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किसे किया जाएगा? माइकल डगलस को। माइकल डगलस जो हैं ये अमेरिकन एक्टर और फिल्म प्रोड्यूसर हैं। और अगर बात करें Satyajit Ray life time achievement award की, ये जो अवार्ड है ये दिया जाता है सिनेमा के फील्ड में।
Next question, Dhordo village of which state, जिसे अभी सिलेक्ट किया गया है बेस्ट टूरिज्म विलेज ऑनर के लिए, और ये चुना है किसने? United Nation World Tourism Organization ने। इन्होंने अभी एक बेस्ट विलेजेस की लिस्ट इन्होंने निकाली थी जिसमें धोर्डो विलेज को भी चुना गया। और धोर्डो विलेज कहाँ लोकेटेड है? तो ये लोकेटेड है फ्रेंड्स गुजरात स्टेट में। फ्रेंड्स हमारी जो सेवन मंथ्स Current Affairs की ई बुक है जनवरी टू जुलाई 2023 की, इस ई बुक को आप बाई कर सकते हैं हमारी वेबसाइट से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और फ्रेंड्स अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही हो, वीडियो का कंटेंट पसंद आ रहा हो, तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है who has won the European Union's top human rights award, जो कि है सखरोव प्राइज़। तो 2023 के लिए सखरोव पुरस्कार किसने जीता? तो ये जीता है ईरान की जीना महसा अमीनी ने। ये जो सखरोव प्राइज़ है ना, इसका नाम देखिए 1988 में आंद्रेई सखरोव के नाम पर रखा गया था और ये अवार्ड दिया जाता है जो ह्यूमन राइट्स की, जो ह्यूमन राइट्स को डिफेंड करते हैं, उसकी रक्षा करते हैं, उन इंडिविजुअल्स को ये ऑनर दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए friends, who has been honour awarded the honorary doctorate degree by JNU? तो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी ने डॉक्टरेट की मानद उपाधि से किसे सम्मानित किया है? तो ये ऑनर दिया है तंजानिया की प्रेसिडेंट समिया सुलुहू हसन को। अब बात करें ये ऑनर उन्हें क्यों मिला है, तो तंजानिया और इंडिया के बीच जो रिलेशंस हैं उनको प्रमोट करने के लिए उन्हें ये अवार्ड दिया गया। अगला क्वेश्चन देखिए, who has won the Nobel Prize 2023 in the field of economics? तो इस बार इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जीता है यूएसए की क्लोडिया गोल्डिन ने। अब बात करते हैं फ्रेंड्स क्यों मिला है उन्हें ये अवार्ड, तो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं क्लोडिया गोल्डिन, उन्हें इकोनॉमिक्स में मिला है नोबेल प्राइज़। क्यों? For improving the understanding of gender discrimination in the labour market. और जो इकोनॉमिक्स में जो नोबेल प्राइज़ दिया जाता है ये Royal Swedish Academy of Science जो है इसको प्रोवाइड करता है। Next question, who will be awarded with the Dada Saheb Phalke life time achievement award 2023? So Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार से सम्मानित किसे किया जाएगा? वाहिदा रहमान को। वाहिदा रहमान को देखिए Ministry of Information and Broadcasting के द्वारा fifty third Dada Saheb Phalke life time achievement award दिया जाएगा और ये अवार्ड जो है ना 2021 के लिए दिया जा रहा है। दिया तो देखिए 2023 में गया, लेकिन 2021 का ये अवार्ड है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who will be honoured with the prestigious Norman E Borlaug Award 2023? Answer doctor Swati Nayak. तो डॉक्टर स्वाति नायक को नॉर्मन ई बोरलॉग पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। उड़ीसा की साइंटिस्ट हैं देखिए स्वाति नायक, और उन्हें ये अवार्ड क्यों रिसीव हुआ है? तो एग्रीकल्चर और फ्रूट प्रोडक्शन में जो उनका एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंट्रीब्यूशन रहा उसी के लिए उनको ये अवार्ड रिसीव होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been awarded the Spinoza Prize, जो कि नीदरलैंड का हाईएस्ट ऑनर है। तो स्पिनोजा पुरस्कार जो है इससे सम्मानित किया गया है डॉक्टर जोयता गुप्ता को। तो ये याद रखिएगा, नीदरलैंड का जो है फ्रेंड्स ये हाईएस्ट ऑनर है और साइंस की फील्ड में ये दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been honoured with the International Annie Award 2023? 2023 में इंटरनेशनल एनी पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया है? तो आंसर होगा फ्रेंड्स यहाँ पे थलप्पिल प्रदीप। जो इंटरनेशनल एनी पुरस्कार है ना देखिए, इसको एनर्जी रिसर्च में नोबेल प्राइज़ कहा जाता है और ये एनर्जी और एनवायरमेंटल रिसर्च के फील्ड में ये अवार्ड दिया जाता है। Next question, who has been honoured with the sixty fifth Ramon Magsaysay Award in 2023? तो सिक्सटी फिफ्थ रमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया? तो आंसर is Timor Leste के यूजीनियो लिमोस, इंडिया के रवि कनन, बांग्लादेश के कोरवी रक्षंद, फिलीपींस के मिरियम कोरोनल फेरर। तो फ्रेंड्स इन सभी को देखिए सिक्सटी फिफ्थ रमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो इसलिए करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन ई, सभी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हैं। अच्छा फ्रेंड्स, इस अवार्ड की बात करते हैं तो ये जो अवार्ड है ये फॉर्मर फिलीपींस के प्रेसिडेंट रेमन मैग्सेसे की मेमोरी में ये अवार्ड की स्थापना हुई थी और सबसे पहली बार कब दिए गए थे ये अवार्ड? 1958 में। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, who has been awarded the title of Shatabdi Purush, जिसे कहेंगे मैन ऑफ द सेंचुरी। तो मैन ऑफ द सेंचुरी की उपाधि से सम्मानित किसे किया गया? आंसर पंडित रामकृष्णन को। सो याद रखिएगा पंडित रामकृष्णन जी को शताब्दी पुरुष की उपाधि से सम्मानित किया गया है। Next question, who has been awarded the Pulitzer Prize for fiction in 2023? तो फिक्शन के लिए जो पुलित्जर पुरस्कार है इस पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया है? Barbara Kingsolver and Hernan Diaz, इन दोनों को ही जो है ये अवार्ड मिला है। अब यहाँ एक और इम्पॉर्टेंट बात ध्यान रखनी है, इनकी नोवेल का नाम। बारबरा किंग्सलोवर जो है उन्हें उनके नोवेल डीमन कॉपरहेड के लिए अवार्ड मिला और हर्नान डियाज को उनके नोवेल ट्रस्ट के लिए उन्हें इस ऑनर से सम्मानित किया गया।
अगला क्वेश्चन देखिए, who has been awarded with the thirteenth Bharat Ratna doctor Ambedkar award 2023? तो तेरहवें भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है यूपी के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी को। Next question, who has become the first woman to be honoured with the prestigious Global Indian Award in 2023? तो प्रेस्टीजियस ग्लोबल इंडियन अवार्ड से सम्मानित होने वाली पहली वुमेन कौन बनी है? The answer is Sudha Murthy. और ये फील्ड दिया, ये जो अवार्ड ये दिया जाता है लिटरेचर और फिलेंथ्रोपी के फील्ड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which Indian has been honoured with the Global Leadership Award by the Centre on Legal Profession Harvard Law School? तो ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड से सम्मानित किया गया है इंडिया के चीफ जस्टिस धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ को। ये जो अवार्ड है ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड, ये दिया जाता है लॉ एंड जस्टिस के फील्ड में। Next question, which classical singer and musician has been honoured with the prestigious Durga Bharat Samman 2023? तो वेस्ट बंगाल के जो गवर्नर हैं सी वी आनंद बोस, उनके द्वारा किस क्लासिकल सिंगर और म्यूजिशियन को दुर्गा भारत सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो ये दिया गया है पंडित अजॉय चक्रवर्ती को। और ये जो ऑनर है दुर्गा भारत सम्मान, ये दिया जाता है क्लासिकल म्यूजिक के फील्ड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been honoured with the second Rohini Nayar award in the year 2023? दूसरे रोहिणी नैयर पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया? तो फ्रेंड्स ये ऑनर किसे दिया गया है? दीनानाथ राजपूत को। फ्रेंड्स अगर बात करें कि उन्हें ये ऑनर क्यों मिला है, तो रूरल डेवलपमेंट में जो उनका आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन रहा, उसी कंट्रीब्यूशन के लिए उन्हें इस ऑनर से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, who has been honoured with the prestigious Kerala Jyoti award in the year 2023? तो 2023 में केरल ज्योति पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया है? The right answer is T Padmanabhan को ये ऑनर दिया गया। अच्छा फ्रेंड्स देखिए, केरल राज्य का जो है ये हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है और मलयालम लिटरेचर में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंट्रीब्यूशन के लिए टी पद्मनाभन को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, विच स्टेट और UT has been awarded the Azadi Ka Amrit Mahotsav award for top performance in the year 2023?
तो आज़ादी का अमृत महोत्सव पुरस्कार जो है इस पुरस्कार से सम्मानित किस स्टेट या यूटी को किया गया? तो ये दिया गया है किसे? जम्मू कश्मीर को। तो नंबर वन पे रहा जम्मू कश्मीर, उसके बाद सेकंड नंबर पे रहा गुजरात हरियाणा और थर्ड पे रहा Rajasthan. Top three performing ministries की बात करें, अभी तो हमने स्टेट और यूटी की बात करी, अगर हम मिनिस्ट्रीज़ की बात करेंगे तो नंबर वन पे है फॉरेन मिनिस्ट्री, देन नंबर टू पे है ministry of defence, number three पे है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे और ministry of education. Next question, who has been awarded the prestigious 8th Doctor M S Swaminathan Award 2023? So doctor M S Swaminathan पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया है? डॉक्टर पी वी सत्यनारायण को। और फ्रेंड्स इस अवार्ड की बात करें तो ये अवार्ड एग्रीकल्चर सेक्टर में आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who will be awarded the Nobel Prize 2023 in the field of medicine? तो इसे फिजियोलॉजी भी बोलते हैं। फिजियोलॉजी के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार है इस पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा हंगरी की कैटलिन कैरिको और यूएसए के ड्रू वीजमैन को। तो आंसर यहाँ पे क्या होगा? बोथ ऑफ द अबव। अब बात करते हैं इन्हें ये अवार्ड क्यों दिया जाएगा। तो इनको देखिए जो ये अवार्ड दिया जाएगा इनकी डिस्कवरी जो कि न्यूक्लियोसाइड बेस्ड मॉडिफिकेशन से रिलेटेड है, जिससे क्या किया गया, जिसके कारण कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट जो इफ़ेक्टिव एमआरएनए वैक्सीन है उसको, उसका जो डेवलपमेंट है वो पॉसिबल हो पाया। तो इसी के लिए उनको ये ऑनर दिया जाएगा। मेडिसिन के फील्ड में जो नोबेल प्राइज़ है ये कौन देता है? तो ये देता है स्वीडन की Karolinska institute. Next question, which country has honoured Prime Minister Modi ji with its highest, second highest civilian award, जिसका नाम है Grand Cross of the Order of Honour. तो ये देखिए उस कंट्री का दूसरा सबसे बड़ा नागरिक पुरस्कार है और ये ऑनर दिया गया है मोदी जी को। और यहाँ कंट्री की बात करें तो कंट्री कौन सी है? ग्रीस। तो ग्रीस की जो प्रेसिडेंट है कैटरीना सकेरालोपोलू, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर मोदी जी को इस ऑनर से सम्मानित किया। Next question, who will be awarded the Nobel Prize 2023 in the field of physics? तो फिजिक्स के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार है इस पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा फ्रांस के पियरे अगोस्तिनी, हंगरी के फ्रैंक क्रास्क, फ्रांस के ही एन ए एल हुलियर। तो इन तीनों को इस बार मिलेगा फिजिक्स के फील्ड में नोबेल प्राइज़। और फिजिक्स के फील्ड में फ्रेंच जो नोबेल पुरस्कार इन्हें मिलेगा, क्यों मिलेगा? तो ये अवार्ड उन्हें मिलेगा for finding an experiment method to generate attosecond pulses of light for the study of electron mobility in matter.
और इसमें एक करोड़ स्वीडिश क्रॉन जो है दिए जाएंगे प्राइस मनी के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, केमिस्ट्री के फील्ड में नोबेल प्राइज़ 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो केमिस्ट्री के फील्ड में भी फ्रेंड्स तीन साइंटिस्ट को ये अवार्ड मिलेगा। फ्रांस के माउंगी डी बाविंडी, अमेरिका के लुइस ई ब्रूस और रशिया के एलेक्सई इकिमोव। तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा all of the above. Next question देखिए, who has won the title of Femina Miss India 2023? तो फेमिना मिस इंडिया का खिताब किसने जीता? ये टाइटल जीता है नंदिनी गुप्ता ने। Next question, who has been awarded the Gandhi Peace Prize for the year 2021? तो 2021 के लिए गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया? उत्तर प्रदेश में जो गीता प्रेस है उन्हें ये ऑनर दिया गया है। गीता प्रेस जो है ये हंड्रेड ईयर ओल्ड ऑर्गेनाइजेशन है जो कि पब्लिश करती है हिंदू रिलीजियस टेक्स्ट को। Next question, who has been honoured with the German Peace Prize in 2023? 2023 में जर्मन शांति पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया? The answer is Salman Rushdie को। सलमान रुश्दी कौन है? तो ये फेमस ब्रिटिश अमेरिकन राइटर हैं। Next question, who has been honoured with the Marconi Prize 2023? तो मार्कोनी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है हरि बालकृष्णन को। मार्कोनी प्राइज जो है फ्रेंड्स ये उन लोगों को दिया जाता है जिन्होंने कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में अच्छा काम किया है। Next question, which Indian city has won the title of tree city of the world for the second time in a row? लगातार किस शहर ने दूसरी बार देखिए tree city of the world का खिताब जीता? तो ये टाइटल जो है जीता है किसने? मुंबई सिटी ने। तो मुंबई सिटी को देखिए इससे पहले 2019 के लिए भी tree city of the world का टाइटल मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, who will be honoured with the second Lata Dinanath Mangeshkar award 2023? तो दूसरे लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किसे किया जाएगा? आशा भोसले जी को। और पहले विनर कौन थे इसके? तो पहले भी याद रख लीजिएगा, prime minister Modi ji. Next question है, which ministry has won the Porter Prize 2023? तो पोर्टर पुरस्कार किस मंत्रालय ने जीता? तो ये जीता है मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ। और मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के मिनिस्टर कौन है करंट में? तो उनका नाम याद रखेंगे मनसुख मांडविया, इनके पास ये मिनिस्ट्री है। अच्छा, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ को ये प्राइज़ क्यों मिला है? तो कोविड नाइन्टीन को कंट्रोल करने के लिए, उसको रोकने के लिए, प्रिवेंशन के लिए उन्हें ये ऑनर दिया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which minister which country has conferred its highest honour Order of the Nile on Prime Minister Modi ji. तो किस देश ने प्राइम मिनिस्टर मोदी जी को अपने highest honour Order of the Nile से सम्मानित किया है? तो ये हाईएस्ट ऑनर है इजिप्ट कंट्री का। अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं, देखिए प्राइम मिनिस्टर मोदी जी को 2014 से लेके 2023 तक कौन कौन से इंटरनेशनल अवार्ड रिसीव हुए। तो देखिए सबसे पहले है Grand Cross of the Order of Honour और यहाँ पे लिखा है कंट्री, जो कि इस कंट्री का देखिए ये ऑनर होगा। तो ये सम्मान दिया है ग्रीस ने और यहाँ ये भी लिखा हुआ है कि कब मिला है इन्हें, अगस्त 2023 में। उसके बाद देखिए ऑर्डर ऑफ द नील, ये इजिप्ट का सम्मान है, इजिप्ट सरकार ने दिया। Grand Cross of the Legion of Honour, ये सम्मान किस कंट्री से है? फ्रांस का। अगला है the Grand Companion of the Order of Logohu, ये ऑनर है पापुआ न्यू गिनी का। Next Companion of the Order of Fiji, ये अवार्ड दिया गया है फिजी गवर्नमेंट के द्वारा। नेक्स्ट अबाकल अवार्ड, ये दिया गया है रिपब्लिक ऑफ पलाऊ के द्वारा। नेक्स्ट देखिए ऑर्डर ऑफ ड्रक ग्याल्पो, ये भूटान गवर्नमेंट ने दिया मोदी जी को दिसंबर 2021 में। उसके बाद देखिए है लीजन ऑफ मेरिट, ये अवार्ड दिया अमेरिका ने। द किंग हम हमाद ऑर्डर ऑफ रिनेसेंस, ये अवार्ड मिला है बहरीन गवर्नमेंट के द्वारा। उसके बाद है निशान इजुद्दीन ऑनर, ये अवार्ड दिया गया मालदीव गवर्नमेंट ने। ऑर्डर ऑफ सेंट एंड्रयू, ये दिया गया रशिया के द्वारा। ऑर्डर ऑफ जायद, ये दिया गया यूएई के द्वारा। नेक्स्ट है देखिए Grand Collar of the State of Palestine, ये अवार्ड दिया गया मोदी जी को पैलेस्टीन गवर्नमेंट ने 2018 में। State Order of Ghazi Amir Amanullah Khan, ये ऑर्डर दिया गया, ये अवार्ड दिया गया अफगानिस्तान के द्वारा। और अब्दुल अजीज़ अल सऊद, ये ऑनर दिया है सऊदी अरेबिया ने कब? 2016 में। तो ये सभी अवार्ड मिले हैं मोदी जी को। अगला क्वेश्चन देखिए, who has been honoured with the World Leader for Peace and Security Award in the year 2023? तो देखिए 2023 में World Leader for Peace and Security Award से किसे सम्मानित किया गया? तो फ्रेंड्स ये अवार्ड किसे मिला है? माता अमृता नंदामयी देवी, इन्हें जो है World Leader for Peace and Security Award से सम्मानित किया गया। अब बात करें क्यों उन्हें अवार्ड मिला है, तो ये अवार्ड उन्हें मिला है पीस और सिक्योरिटी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए friends, which Indian has been awarded Singapore's Lee Kuan Yew Exchange Fellowship in the year 2023?
तो सिंगापुर की जो Lee Kuan Yew exchange fellowship है, इस फेलोशिप से सम्मानित किसे किया गया? आसाम के चीफ मिनिस्टर हिमंता विश्व शर्मा को। सो फ्रेंड्स, ये जो उन्हें आप कह लीजिए अवार्ड मिला है सिंगापुर गवर्नमेंट के द्वारा, ये उन्हें मिला है पब्लिक सर्विस में जो उनका कंट्रीब्यूशन रहा उसी के लिए। Next question, which imprisoned Iranian female journalist जिन्होंने जीता United Nations press freedom award. तो जेल में बंद ईरान की किन महिला पत्रकारों ने संयुक्त राष्ट्र प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार जीता? ये जीता है इलाही मोहम्मदी, लोफर हमीदी एंड नरगिस मोहम्मदी। तो इसलिए आंसर यहाँ पे होगा all of the above. Next question है friends, who has been honoured with the Olympic Order by the International Olympic Committee. तो आईओसी ने ओलंपिक ऑर्डर से सम्मानित किसे किया गया? डॉक्टर टेड्रोस गैब्रियस को। ये डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर हैं। और देखिए कोविड नाइन्टीन में जब कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक चल रहा था तो उसी के चलते ओलंपिक गेम्स टोक्यो 2020 को कंडक्ट कराने में जो उनके एफर्ट्स रहे, उसी एफर्ट के लिए उन्हें ये अवार्ड दिया गया है। Next question, who has won the International Statistics Award 2023? अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी पुरस्कार किसने जीता? तो फ्रेंड्स ये अवार्ड जीता है कल्याणपुरी राधाकृष्ण राव ने। Next question, who has been honoured with the Wildlife Conservation Award 2023? वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है किसे? आलिया मीर को। आलिया मीर जो है फ्रेंड्स ये बिलोंग करती हैं जम्मू कश्मीर से। और ये अवार्ड उन्हें, ये अवार्ड की बात करें किस फील्ड में दिया जाता है, तो ये अवार्ड किसी इंडिविजुअल या फिर किसी ऑर्गेनाइजेशन को दिया जाता है वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन के फील्ड में स्पेशल कंट्रीब्यूशन के लिए। और इस बार ये मिला है आलिया मीर को। अगला क्वेश्चन है, which country has honoured the President of India Draupadi Murmu with its highest honour Grand Order of Chain of the Yellow Star. तो Grand Order of the Chain of the Yellow Star ये किस कंट्री का देखिए हाईएस्ट ऑनर है और इस ऑनर से द्रौपदी मुर्मू जो कि इंडिया की प्रेसिडेंट हैं उन्हें सम्मानित किया है। तो ये ऑनर कहाँ का है? सूरीनाम कंट्री का। Next question, who has won the World Peace Prize in 2023? तो 2023 में विश्व शांति पुरस्कार जीता है किसने? नरगिस मोमांद हसनजई ने।
Next question, who has been awarded the Ramon Magsaysay award 2023 individually after 64 years? तो 64 ईयर के बाद व्यक्तिगत रूप से रमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित किसे किया गया? तो फ्रेंड्स ये अवार्ड किसे मिला है? दलाई लामा जी को। तो आचार्य विनोबा भावे जो है पहले इंडियन थे जिन्हें रमन मैग्सेसे अवार्ड मिला था। तो ये भी पूछ सकते हैं कि रमन मैग्सेसे पुरस्कार को जीतने वाले भारत के पहले व्यक्ति कौन थे? आचार्य विनोबा भावे। अगला क्वेश्चन है, who has become the first women officer of the Indian Air Force to receive the gallantry award? तो वीरता पुरस्कार पाने वाली भारतीय वायुसेना की पहली वुमेन ऑफिसर कौन बनी? आंसर दीपिका मिश्रा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, 2023 में कितने लोगों को पद्म अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो यहाँ देखिए टोटल awards की बात हो रही है, तो टोटल अगर हम बात करेंगे तो आंसर होगा यहाँ पे 106। पद्म awards में तीन कैटेगरी होती हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। तो तीनों भी हमें अलग-अलग याद रखनी है, जिसमें है 6 पद्म विभूषण, 9 पद्म भूषण और 91 पद्मश्री awards. जो टोटल पद्म awards हैं उनमें देखिए 19 वुमेन्स हैं जिन्हें अवार्ड मिला है और 7 पीपल हैं जिन्हें सिलेक्ट किया गया है पॉस्थ्यूमसली, यानी मरणोपरांत इस सम्मान के लिए चुना गया। पद्म विभूषण विनर्स की बात कर लेते हैं क्योंकि ये नाम ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो देखिए हमें छः नाम याद रखनी है, जिसमें है मुलायम सिंह यादव, बालकृष्ण दोषी और दिलीप महालनोबिस। तो इन तीन को तो पॉस्थ्यूमसली देखिए ये अवार्ड मिला है। बाकी तीन कौन है? Zakir Hussain, S M Krishna and Srinivas Vardhan. तो टोटल कितने पर्सन हो गए? छः। तो टोटल छः पर्सन को पद्म विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been honoured with the World Innovation Award 2023 in the first BRICS Innovation Forum? और ये फोरम हुआ मॉस्को में। तो यहाँ पे देखिए वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड से सम्मानित किसे किया गया? शांता थॉटम को। अगला क्वेश्चन देखिए, who has won the best actor award at the Filmfare Awards 2023? तो फिल्म फेयर awards में बेस्ट एक्टर का अवार्ड जीता किसने? राजकुमार राव ने। राजकुमार राव को उनकी फिल्म बधाई दो के लिए उन्हें यह अवार्ड मिला। यही बात करें फिल्म फेयर में बेस्ट एक्ट्रेस की, तो ये अवार्ड मिला आलिया भट्ट को उनकी फिल्म गंगूबाई के लिए। बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला गंगूबाई काठियावाड़ी फिल्म को। और लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसे मिला? प्रेम चोपड़ा को।
Next question, who has been awarded Australia's highest literary honour Miles Franklin literary award? तो ये अवार्ड ऑस्ट्रेलिया का हाईएस्ट लिटरेरी ऑनर है और इस ऑनर से सम्मानित किसे किया गया है? शंकरी चंद्रन को। शंकरी चंद्रन को ये जो ऑनर मिला है उनके novel tea time at Cinnamon Garden के लिए मिला। तो यहाँ पूछ सकते हैं फ्रेंड्स कि किस नोवेल के लिए उन्हें ऑस्ट्रेलिया का हाईएस्ट लिटरेरी ऑनर मिला। तो याद रख लीजिएगा, अगर कोई ऐसे लिटरेचर से रिलेटेड अवार्ड होते हैं तो वहाँ पे नोवेल या जो उनकी बुक है वो भी आप लोगों से पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has won the title of Miss Universe 2022? 2022 में मिस यूनिवर्स का खिताब जीता यूएसए की आर बोनी गैब्रियल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मिस डिवा यूनिवर्स 2023 का टाइटल किसने जीता? तो ये टाइटल किसने जीता है? श्वेता शारदा ने। Next question, divine Miss International India 2023 का टाइटल किसने जीता? फ्रेंड्स ये टाइटल जीता है प्रवीणा अंजना ने। अगला क्वेश्चन है, who has been honoured with the twenty fifth Rajiv Gandhi national Sadbhavna award 2020-21? तो जो 25वें राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार है, इस पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर है वनस्थली विद्यापीठ को। Next, which is the first Indian song जिसने बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग अवार्ड जीता है ऑस्कर अवार्ड 2023 में? तो पहला इंडियन सॉन्ग कौन सा है वो? तो वो है ट्रिपल आर मूवी का नाटू नाटू सॉन्ग। ये सॉन्ग के सिंगर कौन है? एम एम कीरवानी। ये सॉन्ग लिखा किसने है? चंद्र बोस ने। और ये ट्रिपल आर फिल्म का है जिसे डायरेक्ट किया है एस एस राजमौली ने। अगला क्वेश्चन है, who has won the Leipzig book prize in 2023? 2023 में लीप्जिग बुक पुरस्कार किसने जीता? तो ये प्राइज जीता है फ्रेंड्स मारिया स्टेनपनोवा ने। फ्रेंड्स यहाँ पे बात करें फ्रेंड्स जो इन्हें लीप्जिग बुक प्राइज मिला है इनके poetry collection girls without clothes के लिए दिया गया है। ये जो प्राइज़ है ये पोइट्री के फील्ड में एक्सीलेंट वर्क के लिए दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, which writer has been honoured with the thirty second Vyas Samman 2022? तो बत्तीसवें व्यास सम्मान से सम्मानित किसे किया गया है, किस लेखक को? डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी जी को। और डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को उनके नोवेल पागल खाना के लिए बत्तीसवें व्यास सम्मान के लिए सिलेक्ट किया गया। व्यास सम्मान जो है एक लिटरेरी अवार्ड है जो कि हर एक साल दिया जाता है और ये अवार्ड के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है।
सबसे पहले व्यास सम्मान दिया गया था डॉक्टर रामबिलास शर्मा को, कब? 1991 में। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Who has been honoured with the governor of the year award in 2023? तो गवर्नर ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है फ्रेंड्स इंडिया के शक्तिकांत दास को। शक्तिकांत दास जो है करंट में है आरबीआई के governor. Next question, who has won the best actor award in the Dada Saheb Phalke award 2023? तो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार में बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसने जीता? तो आंसर इज रणबीर कपूर। रणबीर कपूर को बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है आलिया भट्ट को। फिल्म ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला है ट्रिपल आर फिल्म को। अगला क्वेश्चन है, who has been awarded the Shanti Swarup Bhatnagar prize for biology? तो बायोलॉजी के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है किसे? मडिका सुब्बा रेड्डी एंड अश्विनी कुमार। तो इसलिए करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी। किस फील्ड में दिया जाता है? तो ये साइंस के फील्ड में दिया जाता है। अब अगर फ्रेंड्स हम केमिस्ट्री की बात करें, अभी तो हमने बात किसकी करी थी? बायोलॉजी की। केमिस्ट्री में किसे मिला है ये? तो केमिस्ट्री में अवार्ड मिला है अक्काटू बिजू और देवा ब्राता मैती को। अर्थ एंड एटमॉस्फेरिक साइंस में ये अवार्ड किसे मिला है? विमल मिश्रा को। नेक्स्ट है देखिए कैटेगरी इंजीनियरिंग साइंस। तो इंजीनियरिंग साइंस में मिला है दीप्ति रंजन साहू और रजनीश कुमार को। मैथमेटिकल साइंस में मिला है अपूर्व खारे और नीरज कायल को। उसके बाद देखिए मेडिकल साइंस में मिला है दिप्यमान गांगुली को। फिजिक्स में मिला है अनिंदिया दास और वासुदेव दास गुप्ता को। तो टोटल 12 साइंटिस्ट को अवार्ड मिले हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आपसे कैटेगरी कोई भी पूछ सकती है कि मेडिकल साइंस में किसे मिला, फिजिक्स में किसे मिला, तो सब आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन देखिए, which Indian railway station has received the Asia Pacific cultural heritage of UNESCO award in 2023? तो ये अवार्ड किस इंडियन रेलवे स्टेशन को मिला है? तो आंसर है यहाँ पे मुंबई का जो भायखला रेलवे स्टेशन है उसे ये अवार्ड मिला है। Next question, which state has won UN Habitat's World Habitat Award 2023 for Jaga Mission? किस राज्य ने जागा मिशन के लिए यूएन हैबिटेट का जो वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड है ये जीता है? तो ये जीता है किस स्टेट ने? उड़ीसा स्टेट ने।
Next question, who has been awarded the breakthrough award 2023 in the mathematics category? देखिए इस अवार्ड को ना ऑस्कर ऑफ साइंस भी कहते हैं। अब कैटेगरी भी याद रख लीजिएगा, यहाँ देख पूछा है मैथमेटिक्स कैटेगरी में ये अवार्ड किसने जीता, तो ये दिया गया है यूएसए के डेनियल स्पिलमैन को। सो फ्रेंड्स, अगर अदर कैटेगरीज की बात करें जैसे फंडामेंटल फिजिक्स की, तो फंडामेंटल फिजिक्स में ये अवार्ड मिला है Charles Bennett, Gilles Brassard, David Deutsch and Peter Shor को। लाइफ साइंस कैटेगरी में मिला है ये अवार्ड क्लिफोर्ड ब्रैंगविन को और एंथनी हाईमैन को। ठीक है, तो तीन कैटेगरी फ्रेंड्स यहाँ पे हमने कवर की है इस अवार्ड की, याद रखें। अगला क्वेश्चन है, union home minister Amit Shah has awarded president's colour to the police of which state for exceptional service. तो अमित शाह ने किस राज्य के पुलिस को एक्सेप्शनल सर्विस के लिए प्रेसिडेंट कलर प्रदान किया है? तो ये ऑनर दिया है हरियाणा की पुलिस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which company has won the prestigious best innovation in refinery award for the second consecutive time. लगातार दूसरी बार किस कंपनी ने जो है ये पुरस्कार जीता है? तो ये जीता है friends Mangalore refinery and petrochemical limited ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which scheme of ministry of Panchayati Raj जिसने जीता prestigious national e governance award. तो पंचायती राज मंत्रालय की किस योजना ने देखिए पुरस्कार जीता है? तो योजना का नाम है स्वामित्व स्कीम। स्वामित्व स्कीम की का पूरा नाम क्या है? Survey of village Abadi and mapping with improvised technology in village area. इस स्कीम को 24 अप्रैल 2020 में प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने लॉन्च किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which Indian company has been recognised as one of the world best employers 2023 in the Forbes world best employers list 2023? किस कंट्री को, किस कंपनी को देखिए रिकॉग्नाइज किया गया है? तो कंपनी कौन सी है? NTPC limited. Next question देखिए, who has won the best film award at the Indian film festival of Melbourne? तो भारतीय फिल्म फेस्टिवल मेलबर्न में बेस्ट फिल्म का पुरस्कार किसने जीता? तो फ्रेंड्स फिल्म का नाम क्या है? सीता रामम। अदर विनर्स की बात करें तो देखिए rising global superstar award ये जीता है कार्तिक आर्यन ने। डाइवर्सिटी इन सिनेमा अवार्ड जीता है मृणाल ठाकुर ने। बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फिल्म का अवार्ड जीता है to kill a tiger documentary ने और बेस्ट इंडी फिल्म का अवार्ड जीता है आगरा ने।
अगला question, which film has received the official entry from India for Oscars award 2024? तो ऑस्कर अवार्ड 2024 के लिए भारत की तरफ से किस फिल्म को ऑफिशियल एंट्री मिली है? तो फिल्म का नाम है 2018 everyone is a hero. ये एक मलयालम फिल्म है और ये फिल्म देखिए केरल में फ्लड जो आया था उसी के ऊपर ये फिल्म बेस्ड है। इसके डायरेक्टर कौन है? Jude Anthony Joseph. Next question, which public sector enterprises Maharatna company जिसे अवार्ड मिला है गोल्डन पीकॉक अवार्ड? तो इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा गोल्डन पीकॉक अवार्ड से सम्मानित किया गया है किसे? आर ई सी लिमिटेड को। आर ई सी लिमिटेड को ये अवार्ड क्यों मिला है? तो डिज़ास्टर मैनेजमेंट में जो उनका एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस रहा उसी के लिए उनको ये अवार्ड रिसीव हुआ है। नेम, अगला क्वेश्चन है, name the Indian American scientist who have been awarded the National Medal of Science, America's highest scientific award in the field of technology and innovation. तो यूएस के प्रेसिडेंट जो बाइडेन के द्वारा नेशनल मेडल ऑफ साइंस से किस इंडियन अमेरिकन को सम्मानित किया गया है? तो ये मिला है डॉक्टर अशोक गडगिल और डॉक्टर शुभ्रा सुरेश को। करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखिए, which Indian institution has received the prestigious United Nation award for its top ranking sustainability initiative in the year 2023? तो किस इंडियन इंस्टीट्यूट को प्रेस्टीजियस यूनाइटेड नेशन अवार्ड मिला है? तो ये अवार्ड मिला है फ्रेंड्स आई सी ए आई यानी Indian Institute of Chartered Accountants of India को ये अवार्ड रिसीव हुआ। अगला क्वेश्चन है, which army battalion has been awarded the president's colour by army chief general Manoj Pande? Army के चीफ जनरल मनोज पांडे ने सेना की किस बटालियन को प्रेसिडेंट कलर से सम्मानित किया है? तो ये दिया गया है किसी नागा रेजिमेंट को। ये जो ऑनर है ये मिलिट्री की बात करें तो कंट्री में देखिए एक तरीके से देश की सेवा करने की ये मिलिट्री यूनिट को जो है ये अवार्ड, ये ऑनर दिया जाता है। Next question, who has been honoured with the golden Indian icon of the year award? तो global Indian icon of the year award से सम्मानित किसे किया गया है? मैरी कॉम को। मैरी कॉम का संबंध किस फील्ड से है? बॉक्सिंग से। अगला क्वेश्चन है, प्रवासी भारतीय सम्मान 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो फ्रेंड्स ये सम्मान किसे मिला है? राज सुब्रमण्यम को। राज सुब्रमण्यम जो है फेडेक्स कंपनी के सीईओ हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, who has been honoured with the prestigious PEN Pinter award 2023? तो प्रतिष्ठित पेन पिंटर पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया है? माइकल रोसिन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has won the best district award in the fourth national water awards 2022? चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ जिले का पुरस्कार किसने जीता? उड़ीसा के गंजम डिस्ट्रिक्ट ने। अगला क्वेश्चन है, who has been awarded Australia's highest civilian honour Order of Australia? तो ये ऑस्ट्रेलिया का देखिए हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया, और इस ऑनर से सम्मानित किसे किया गया है? रतन टाटा जी को। Next question, who has won the best actor award at the seventy six BAFTA award? तो सेवेंटी सिक्स जो बाफ्टा awards हुए थे उसमें बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसने जीता? ऑस्टिन बटलर ने। ऑस्टिन बटलर को ये अवार्ड मिला उनकी फिल्म एल्विश के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस की बात करेंगे तो फिल्म टार के लिए बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड जीता केट ब्लैंचेट ने, और बेस्ट फिल्म का अवार्ड जीता है All Quiet on the Western Front film ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which Indian writer has been honoured with the forty fifth European essay prize for lifetime achievement award 2023? तो किस भारतीय लेखिका को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स ये अवार्ड किसे मिला है? अरुंधति रॉय को। अरुंधति रॉय को देखिए ये जो सम्मान मिला है उनका एक फ्रेंच उन्होंने ट्रांसलेशन था एसे कलेक्शन जिसका टाइटल है आज़ादी, और इसी के लिए उनको ये ऑनर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, Mathrubhumi book of the year award 2023 किसने जीता? तो फ्रेंड्स ये अवार्ड जीता है डॉक्टर पैगी मोहन ने। डॉक्टर पैगी मोहन को ये अवार्ड मिला है उनकी book wonders king and merchants के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been honoured with the Goldman environment prize 2023? तो गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया है? अलेक्जेंड्रा कोराब को। अगला क्वेश्चन है friends, PEN America century courage award. तो 2023 में पेन अमेरिका शताब्दी साहस पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया? The right answer is Salman Rushdie. अगला क्वेश्चन है friends, who has won the World Press Photo awards 2023? तो वर्ल्ड प्रेस फोटो पुरस्कार किसने जीता? तो फ्रेंड्स ये पुरस्कार जीता है इविंगनी मेलोकानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, who has been honoured with the Subhash Chandra Bose Aapda Prabandhan Puraskar in the year 2023? Subhash Chandra Bose आपदा प्रबंधन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है Orissa state disaster management authority और मिजोरम की लुंगलई फायर स्टेशन को। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? बोथ ऑफ द अबव। ये जो पुरस्कार है ये दिया जाता है फ्रेंड डिजास्टर मैनेजमेंट में एक्सीलेंट वर्क के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, who has been honoured with the prestigious Sahitya Akademi children's literature award for the novel. तो मलयालम लैंग्वेज में देखिए ये उनका नोवेल है और इसी नोवेल के लिए साहित्य अकादमी चिल्ड्रंस लिटरेचर अवार्ड से सम्मानित किसे किया गया? तो इनका नाम है प्रिया ए एस। यहाँ पूछ सकते हैं कि किस लैंग्वेज के लिए उन्हें यह अवार्ड मिला है, किस लैंग्वेज के नोवेल के लिए, तो यहाँ पे याद रख लीजिएगा मलयालम लैंग्वेज। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे अवार्ड एंड ऑनर्स के हंड्रेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। अब बात करते हैं टेस्ट की। तो पहला क्वेश्चन है टेस्ट का, who has been honoured with the Marconi prize 2023। पहला है मार्कोनी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया, और सेकंड क्वेश्चन है फिल्मफेयर अवार्ड्स जो हुए थे उसमें बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसने जीता। तो फ्रेंड्स, आप सभी इन दोनों क्वेश्चन के आंसर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और इसी के साथ फ्रेंड्स आज का ये इंपॉर्टेंट सेशन यहाँ पे कंप्लीट होता है। और फ्रेंड्स जितने भी हमने क्वेश्चंस कवर करे हैं, साथ ही में जो हमने एक्स्ट्रा पॉइंट्स भी देखे हैं वो आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट यूज़फुल हैं। Thank you so much for watching this video.